नमस्कार साथियों, जो आपकी सेकंड पोयम के हम स्टेंजा बेस्ड क्वेश्चन देख रहे हैं तो यह an elementary school classroom in the slum का थर्ड स्टेंजा है। इससे पहले आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। तो देखिए, श्योरली निश्चित रूप से शेक्सपियर यानी शेक्सपियर इज़ विक्ड दुष्ट हैं। विक्ड माने होता है दुष्ट। श्योरली शेक्सपियर इज़ विक्ड निश्चित रूप से शेक्सपियर दुष्ट हैं। द मैप वह नक्शा, अ बैड एग्जाम्पल एक बुरा उदाहरण है, विद शिप्स जहाज़ों वाला, एंड सन और सूर्य वाला। श्योरली शेक्सपियर इज़ विक्ड निश्चित रूप से शेक्सपियर दुष्ट हैं। The map a bad example with ships and sun जहाज़ों और सूर्य वाला वह नक्शा वास्तव में एक बुरा उदाहरण है। एंड लव और वह प्रेम वाला, टेम्पटिंग जो आकर्षित कर रहा है, देम उन गंदी बस्ती वाले बच्चों को, टू स्टील चोरी करने के लिए, टेम्पटिंग देम टू स्टील जो उन्हें चोरी करने के लिए आकर्षित कर रहा है। तो देखिए, श्योरली शेक्सपियर इज़ विक्ड निश्चित रूप से शेक्सपियर दुष्ट हैं। The map a bad example with ships and sun and love tempting them to steal, यानी कि जहाज़ों वाला, सूर्य वाला और वह प्रेम वाला नक्शा एक बुरा उदाहरण है जो उन बच्चों को चोरी करने के लिए आकर्षित कर रहा है। तो यहाँ फिगर ऑफ स्पीच आया है। अगर दो वर्ड का फर्स्ट लेटर जो कॉन्सोनेंट साउंड रिपीट हो, जैसे एस एस रिपीट हुई है, तो वहाँ आपका फिगर ऑफ स्पीच होता है एलिट्रेशन। क्या होता है दोस्तों? एलिट्रेशन माने होता है अनुप्रास अलंकार, पूछा जा सकता है आपसे। आगे देखिए, फॉर लाइफ जीवित रहने के लिए, फॉर फ्रॉम फॉग कोहरे से बचने के लिए, टू एंडलेस नाइट और कभी ना समाप्त होने वाली रात को व्यतीत करने के लिए। एंडलेस, एंडलेस नाइट क्यों कहा है? क्योंकि उनके जीवन में कोई भी शांति नहीं है। तो फॉर लाइफ से जीवित रहने के लिए, फ्रॉम फॉग और कोहरे से बचने के लिए, टू एंडलेस नाइट और कभी ना समाप्त होने वाली रात को व्यतीत करने के लिए, दैट स्लाइली वो लोग चुपके से टर्न इन अंदर प्रवेश कर जाते हैं, देयर क्रैम्प्ड, देयर माने अपने, क्रैम्प्ड माने तंग, होल्स माने छिद्रों में, देयर क्रैम्प्ड होल्स अपने तंग छिद्रों में अर्थात अपनी तंग झुग्गी झोंपड़ियों में, यानी जीवित रहने के लिए, कोहरे से बचने के लिए और कभी ना समाप्त होने वाली रात को व्यतीत करने के लिए वो लोग चुपके से अपनी तंग झुग्गी झोंपड़ियों में प्रवेश कर जाते हैं। यहाँ जो छिद्र हैं उनकी तुलना झुग्गी झोंपड़ियों से की गई है, तो यहाँ आपका मेटाफर फिगर ऑफ स्पीच होगा दोस्तों। क्या होगा? मेटाफर। नोट डाउन कर लें। आगे देखिए, ऑन माने पर, देयर माने अपने, स्लैग माने धातुमल या अवांछनीय पदार्थों के, हीप माने ढेर पर, ऑन देयर स्लैग हीप अपने अवांछनीय या धातुमल पदार्थों के ढेर के ऊपर, दीज चिल्ड्रन ये बच्चे, वियर पहने हुए हैं, स्किन्स माने त्वचाओं को, पीप्ड थ्रो जिनसे होकर झांक रही हैं, बाई बोन्स यानी कि उनकी हड्डियां। These children wear skins peeped through by bones यानी कि ये बच्चे हड्डियों को झांकते हुए झांकती हड्डियों के झांकते हुए त्वचाओं को पहने हुए हैं। अर्थात कहने का मतलब है अपने बेकार के धातु मल के जो ढेर हैं उन पर बैठे हुए हैं और ये बच्चे हड्डियाँ झांकते हुए त्वचाओं के यानी हड्डी झांकती हुई त्वचाओं के त्वचाओं को पहने हुए हैं, अर्थात हड्डी इनकी त्वचा से होकर झांक रही है। एंड स्पेक्टिकल्स और चश्मे को पहने हुए हैं ऑफ स्टील, यानी जो स्टील का बना है, विद मेंडेड जिसकी मरम्मत की गई है, ग्लास माने शीशे की। And spectacles of steel with mended glass, और स्टील के बने हुए फ्रेम के चश्मे को पहने हुए हैं जिसके कांच की मरम्मत की गई है। Like bottle bits on stones, और पत्थरों पर पड़े हुए बोतल के टुकड़ों की तरह ये दिखाई देते हैं। So sorry all of their time उनका पूरा समय एंड स्पेस और पूरा अंतरिक्ष आर फॉगी कोहरे से भरे हुए स्लम माने गंदी बस्ती है। All of their time and space are foggy slum, यानी उनका पूरा समय और अंतरिक्ष धुंध से भरा हुआ गंदी बस्ती हैं। सो, इसीलिए ब्लॉट समाप्त कर दो या मिटा दो देयर मैप्स उनके नक्शों को विद स्लम्स उन गंदी बस्ती वाले एज बिग एज डूम उतने बड़े जितने की आपका डूम प्रलय होती है, प्रलय होती है। So blot their maps with slums as big as doom, इसीलिए उनके गंदी बस्ती वाले नक्शे को उतने बड़ी तरीके से मिटा दो जितना कि एक डूम यानी कि प्रलय होती है। वैसे डूम माने कब्र भी होता है। तो चलिए इसके आंसर को देखते हैं। तो देखिए पहला क्वेश्चन आपका, what is a bad example and why, यानी कि एक बुरा उदाहरण क्या है और क्यों। तो आप आंसर लिखेंगे द मैप यानी कि वह नक्शा विद शिप्स जहाजों वाला एंड सन और सूर्य वाला इज अ बैड एग्जाम्पल एक बुरा उदाहरण है। अब क्यों है? बिकॉज क्योंकि दैट लव टेम्प्ट्स यानी कि वह प्रेम आकर्षित करता है द चिल्ड्रन उन बच्चों को टू स्टील चोरी करने के लिए। Second question, how is it understood that children are physically weak. How is it understood, इसे कैसा समझा जाए दैट कि चिल्ड्रन आर फिजिकली वीक, कि जो बच्चे हैं वह शारीरिक रूप से कमजोर हैं। तो आंसर लिखेंगे children in the slum wear skins peeped through by bones from which it is understood that children are physically weak, यानी गंदी बस्ती वाले बच्चे वियर पहने हुए हैं स्किन्स माने त्वचाओं को पीप्ड थ्रो बाई बोन्स यानी कि जिनसे होकर उनकी हड्डियां क्या कर रही हैं, झांक रही हैं, ऐसी त्वचा को पहने हुए हैं जिनसे होकर उनकी हड्डियां झांक रही हैं। फ्रॉम विच जिससे इट इज अंडरस्टूड यह समझा जाता है दैट कि चिल्ड्रन आर फिजिकली वीक, कि वे बच्चे शारीरिक रूप से कमजोर हैं। What does the poet want, यानी कि कवि क्या चाहते हैं, तो आप आंसर लिखेंगे द पोएट वांट्स कवि चाहते हैं टू ब्लॉट मिटा दिया जाए देयर मैप्स उनके नक्शों को विद स्लम्स यानी गंदी बस्ती वाले एज बिग एज डूम यानी एक प्रलय की तरह या एक कब्र की तरह। आप चाहें तो एक स्क्रीन शॉट ले सकते हैं और दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट और अंतिम स्टेंजा के।